नमस्कार, अब Happy New Year तो नहीं कर सकता हूँ, बट, अडवांस में आपको, Happy New Year. मैं सोच रहा था प्रेस कान्फरेंस के बारे में मैंने सोचा, तो मैंने सोचा कि Happy New Year का मैं भी आज आपसे एक सवाल पूछूँगा, मतलब जब आपने सब पूछ लिए तो मैं पूछूँगा मैंने सोचा है आप सब के लिए भारत जोड़ो यात्रा अब दिल्ली तक पहुँची है और हम सब को बहुत कुछ सीखने को मिला समझने को मिला बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है लक्ष आप जानते हैं हिंदुस्तान में जो डर, नफरत, हिंसा फिलाई जा रही है उसके खिलाफ ये यात्रा है और मुझे लगता है कि काफी सिक्सेस्फुल यात्रा रही है अभी तक जो शायद हमने सोचा भी नहीं था उससे भी जादा इस यात्रा ने अच्छीव कर दिया है बीरोजगारी का मुद्धा भी है महंगाई का मुद्धा भी है और जो हिंदुस्तान में इंकम इनिक्वालिटी आ रही है चुन्यों है लोगों के पास अर्बों, रुपे और बाकी हिंदुस्तान के पास कुछ नहीं, ये भी हमारा एक मुद्धा है परस्नली जब मैंने यात्रा शुरू की मेरी सोच थी कि ये कन्या कुमारी से कश्मीर तक एक यात्रा है और मैंने अपने साथ में कुछ ले नहीं गया मैंने कहा देखो मैं जाओंगा और मैं एक्स्पिरियंस करूँगा मैं कोई मतलब प्रिकंसीव नोशन नहीं ले जाओंगा तो शुरूआत ये थी कि शुरूआत में लगा कि भाई तेको हम पैदल चलने है मगर पिर आस्ते आस्ते पता लगने लगा कि actually ये जो यात्रा है जिसको मैंने नदी भी कहा है ये एक जीवत चीज है इसकी एक आवाज है इसकी भावनाए हैं फीलिंग्स हैं और ये एक प्रकार से हिंदुस्तान की भावनाए हैं फीलिंग्स हैं तो ये यात्रा हमें ये चीजे बता रही है तो मुझे एजे इंडिविज्वल काफी सीखने को मिला और मैं सब को धन्यवाद करना चाहता हूँ जो भी हमारे साथ आए आप लोग मेंसे बहुत लोग आए और खासतोर से जो हमारे उपर आकरमन करते हैं मेरे जो RSSK, BJP के मित्र हैं उनको भी मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ क्योंकि एक्चली हो क्या रहा है जितना वो आकरमन करते हैं उतनी हमको अपनी पोजिशन इंप्रूव करने का मौका मिलता है तो मैं चाहता हूँ और मैं सीरियसली बोल रहा हूँ मैं चाहता हूँ कि वो थोड़ा और जोरों से करें और अग्रेसिवली करें तो कॉंग्रेस पार्टी को और हमें मतलब अपनी जो आइडियोलोजी है वो अच्छी तरे और अच्छी तरे समझाए एक प्रकार से मैं उनको अपना गुरू मानता हूँ कि वो मुझे रास्ता दिखा रहे है कि क्या नहीं करना चाहिए रियक्ट कैसे करना चाहिए और अच्छी ट्रेनिंग दे रहे है मुझे तो उनका भी मैं धन्यवाद करना जाता हूँ थैंक्यू तो प्रकार से संजे मिश्वाद करना चाहिए नहीं देखे जैसे मैंने कहा मेरे लिए जैसे कल में किसी दबात कर रहा था उन्होंने मुझे से पूछा कि देखो यात्रा के बाद क्या होगा हमें प्लाइनिंग करनी है कि यात्रा के बाद क्या करेंगे काफी लोगों ने कहा है इस्ट वेस्ट यात्रा कोई और कुछ और कह रहे हैं और मैंने उनको जवाब देखिए ये जो हमारी यात्रा है ये हमें कुछ बताने की कोशिश कर रही है यह में कुछ बोल रही है और अगर हम उसको सुने बिना कुछ और काम करना शुरू कर दें कि भाईया देखो यात्रा के बाद क्या होगा तो एक प्रकार से यह जो हिंदुस्तान की आवाज है उसका अपमान है तो मैं वो नहीं करना चाहता हूँ रही बात विपक्ष की मैं जानता हूँ कि विपक्ष के नेता सारे के सारे हमारे साथ खड़े हैं और वो मतलब वो क्लियरली हमें मालूम है बट आज के हिंदुस्तान में कंपल्शन भी होते हैं पोलिटिकल कंपल्शन होते हैं uponshions होते हैं, तो मैं कॉमंटनी करना चाहता हूं कि क्यौं आ रहे हैं, ग्यौ costing नी करना रहा है, कौन आ रहा है, कौन ने रहा Herskins pozis मैं यह कहना चाहता हूं कि भारत जोड़ो यात्रा के दर्फाजे क्विल्शे जो भी भारत को जोडना चाहता há उसके लिए खुले हैं किसे को हम रोकने वाले नहीं है तूसरी बात विचार धारा में similarities होती है तेकि नफरत और हिंसा और महबत में similarity नहीं होती है diametrically opposite चीज़े हैं मगर बहुत सारे लोग हैं और उसमें से अखिलेश जी हैं मायवती जी हैं बहुत सारे लोग हैं जो महबत का हिंदुस्तान चाहते हैं मैं जानता हूं नफरत का हिंदुस्तान नहीं चाहते हैं तो रिष्टा तो है उनके साथ आइडियोलोजिकल रिष्टा और भारत जोड़ने का और नफरत को मिटाने करिष्टा है आपने मतलब 6-7 क्वेस्टिन एक क्वेस्टिन में पूछ लिया देखिए सबसे पहले मेरा लक्ष हिंदुस्तान को एक और टर्निटिव विजिन देने का है और टर्निटिव दृष्टिकोन देने का है एक निया तरीका देने का है सरकार की कमिया है उसमें मैं आपको बता सकता हूँ बेरोजगारी इकनोमिक मिसमैनेजमेंट नोट बंदी गलत GST चाइना ये कमिया है गलतिया की है मगर मेरी अप्रोच यात्रा के साथ ये है कि हम हिंदुस्तान को एक सोचने का जीने का नया तरीका देने की कोशिश करने है तो अगर आप डीटेल्स चाते हैं तो आप मुझसे पूचिए चाइना के बारे में पूचिए शायद आप वो ना पूचिए पता नहीं बाकी चीदों के बारे में पूच सकते हैं बट ब्रॉड ली ये है पता नहीं ये मतलब ये ये कहां है ये मतलब दिल्ली में तो हैं नहम ये कहीं ओव रट है ये भाईया AICC office है नहीं है अभी है ना तो मुझे पता नहीं मतलब मुझे तो लग रहा है भाईया पता नहीं मेरी दूसरी reality हो आपकी दूसरी reality हो मगर मुझे तो ये निउडेली दिख रहा है और कुछ एक हाँ ये उतो बहुत campaign चलाते है उनके पास पैसेगी कोई कम ही नहीं है campaign ही campaign चलाते रहते है मगर जो मैंने कहा और बड़ी interesting बात है और मैं इसको 99% बिलीव करता था 100% बिलीव नहीं करता था मगर अब मैं 100% बिलीव करता हूँ कि सच्चाई को कोई भी campaign कितना भी पैसा नहीं चुपा सकता नहीं मिटा सकता तो ये मेरे लिए बहुत मतलब interesting observation है और जैसे मैंने कहा अभी कितने लगाए होंगे 5-6,000 क्रोड लगा दी होंगे थोड़े और लगाईए कमीनी ये पैसे की डाले और थोड़ा डाले लगाईए कुछ असर नहीं पड़ता है अजी देखिए दो चीज़ें है इसमें मैं भारत जोड़ो यात्रा कर रहा हूँ ठीक है अब सरकार चाहती है कि मैं भारत जोड़ो यात्रा करो हूँ कहते है आपका प्रोटोकॉल है कि आप हमें तंग मत करो आप बुलिट प्रूव गाड़ी में बैट के कन्या कुमारी से कश्मीर तक चलो अब यह मेरे तो acceptable नहीं है, अब यात्रा में आप मुझे समझाएए, भारत जोड़ो यात्रा में, मैं बीपी गाडी में कैसे बैठूँ, अच्छा जब उनके नेता, उनके सीनियर नेता, बीपी गाडी से भार आ जाते हैं, तो फिर कोई चिठ्थी नहीं जाती, उनके नेता निकल गए, तो उनके लिए प्रोटोकॉल अलग, मेरे प्रोटोकॉल अलग, और सारे सी आर पी एफ के लोग जानते हैं, सीनियर जानते हैं, कि मेरी सेक्योरिटी के लिए क्या करना है, और हमारी सेक्योरिटी, बीपी गाडी में मतलब मैं कैसे चलूँ, आप जिता दो अलब अपनी सेक्योरिटी तोडता जाता है, तोडता रहता है, तोडता रहता है, केस बना रहे हैं, ठीक है, बनाएए, दैनिक भास कर से, अनिरूद, भई मुझे बताओ, एक बात मुझे समझा, मुझे समझ नहीं आ रही बात, ये टी-शर्थ से आपको इतनी डिस्टरब क्यों हो रही है अब तो यह जानना है कि वो पॉन सी घुटी है कि और वो तो कि आप चाहते हो मैं स्वेटर पहन लूँ मतलब इसेटनी डिस्टरबंस क्यों और यह लोगों को अच्छा तुम मैं ऐसे करूंगा यातरा के बाद मैं वीडियो बनाऊंगा कि टी-शर्ट में कैसा कैसे चला जाता है और ठंड को कैसे कंफरंट किया जाता है बना दूंगा आपके लिए शुक्रिया रहो जी रवी थर्पाट शीजिश्टरबंस क्वेश्टरबंस गुरुजी यह आप यह आपने स्वेटर क्यू पैन रखा है नहीं इसका कारण यह नहीं है इसका कारण यह कि आप सर्दी से डरते हो इसका कारण नहीं है कि सर्दी है आप सर्दी से डरते हो मैं सर्दी से डरता नहीं हूं सीदी जी बात है अब देखें देखें ना अब देखें मोधी जी के प्रेस कॉंफर्स तो होते नहीं तो मैं उनके भी दो थी इन क्वेस्टिन सप्लिमेंटरी आपको दे देता हूं नहीं आपको सीरियूसली बता हूं जो ठंडी नहीं लग रही है अभी तक और मैं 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 पता नहीं मुझे लगनी रही है मगर मगर मैंने मैं सोच रहा हूं कि जैसे ही मुझे ठंड लगने शुरू हो जाएगी मैं मतलब स्वेटर पहनना शुरू कर दूँगा बट अभी तक मुझे ठंड नहीं लग रही है जबीत रपाट इस जी से नहीं हमारी जो हमारा जो स्ट्रक्चर है जो सिस्टम है उसमें हमारे जो स्टेट्स हैं वह इंडिविजूल डिसिजन्स लेते हैं हम उनको इंडिपेड़न्स देते हैं तो अब तो मैं Congress President भी नहीं हूँ, तो ये सवाल आपको खारगेजी से पूछना होगा कि नैशनल लेवल पे Congress Party की Pension Scheme स्कीम पे क्या स्टाडिजी है, अगर जेनरली Congress Party का structure है कि अगर राजिस्तान करना चाहता है और हर्याना हिमाचल करना चाहता है तो उनको करने दो, हम वीटो पार मेंटेन करते हैं कि अगर बिल्कुल कुछ गलत कर रहे हैं तो फिर हम उसको चेक करते हैं, बट नॉर्मली हम इंडिपेंड़न्टली करने देते हैं। भए वो तो आप मोदी जी से पूछिए ना, उनके भी सवाल मुझे। कर भी जी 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 टेसे लिग जब काॉट स्ट टारूच करे वहां कि अन्टली करते हैं, what I am hearing from the ground what I am seeing from the ground it will become very difficult for the BJP to win the election but the opposition has to coordinate properly and the opposition has to go to the people of India with a vision with an alternative vision to the BJP not just go to the people of India but there is a lot of there is huge undercurrent against the BJP massive undercurrent see every time there is a press conference there is one or two attempts to you know completely take the attention and take it in that direction now I don't fall for these type of things my focus is on the idea that India should be united that we fight hatred and anger with affection love and harmony and we are providing an alternative vision of this country so I think that is what I would like to focus on these questions of course you have to you have to keep saying them because this you know this is the nature of media so I am going to let you I am going to let you keep doing that you can enjoy yourself doing it and I will also have a little fun while you do it now I am going to let you know I am going to let you know जो हमारा शिक्षा का सिस्टम है, मैं पहले सोचता था कि यह इसमें फ्रॉच्ट्रड प्रॉबलम्स हैं, बगर यह अपना काम कर रहा है, आज मैं सोचता हूई कि यह अपना काम ही नहीं कर रहा है। जो हम अपने बच्चों को विजन दे हैं, जो हम उनको, जो उनका imagination है जो हमें देना चाहिए हम देनी रहें तो अगर आप सबसे शौकिंग चीज़ मैं आपको बताता हूँ मैं कन्या कुमारी से अब दिली तक आया हूँ कितने एक सो आठ दिन हो गए एक सो आठ दिन में मैंने हजारों बच्चों से बात किये और हर बच्चे से मैंने पूछा है तुम यूनिवर्सिटी के बाद कॉलिज के बाद क्या करना चाहते हो हर्दानों बच्चों से पूछा है और मुझे सिर्फ पांच जवाब मिले मतलब एक लड़की ने मुझे कहा कि मैं अपना छोटा बिजनिस चला रही हूँ और एक लड़के ने कहा कि मैं मेकैनिक बनना चाहता हूँ पर 99.9% लोग कह रहे हैं मैं लोयर, डॉक्टर, इंजिनियर, आईएस, जड़्ज मतलब हमारा एजुकेशन सिस्टम हमारे बच्चों को कह रहा है कि जिन्दगी में तुमारे बद पांच काम है और रियालिटी ये है रियालिटी सचा ही है कि ये सब बच्चे एंजिनियर नहीं बन सकते डॉक्टर नहीं बन सकते, लोयर नहीं बन सकते तो ये जूट है तो हम अपने बच्चों को जूट बोल रहे हैं मैं पूछता हूँ, बच्चे आते हैं, क्या करना चाहते हो इस, अच्छा, इस में कितने लोग जाते हैं हर साल, आप अंदाजा लगाई जवाब क्या मिलता है, मैं पूछता हूँ, कितने लोग इस में हर साल जाते हैं, बच्चे क्या गहते हैं, क्या लगता है, अच्छा बत 6 लाग, 1 लाग, 2 लाग, 3 लाग, जब मैं उनको कहता हूँ भाई, 150 जाते हैं, दो तीन को मैंने गलती से कह दिया, एक लड़की को कह दिया, वो रोना शुरू कर दी, कि देखिए, आम उनको सही इमाजिनेशन नहीं देने, हम उनको रास्ता नहीं दिखा हैं, तो पहली पहला का एजुकेशन सिस्टम है, यह एजुकेशन को खोलता नहीं है, तो सबसे, सबसे बड़ा काम और यह शायद दो, तीन, चार साल में नहीं होगा, मगर डाइरेक्शन यह होना चाहिए, और जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी वो तो बिल्कुल दूसरे डाइरेक्शन में जा इसे प्रड़क्शन नेशन बनना चाहिए, फरक है, यह जो देश है, जो प्रोड्यूसर है, जो प्रड़क्शन करता है, जो जिसके पास स्किल है, चाहे वो किसान हो, चाहे वो मेकैनिक हो, चाहे वो बड़ाई हो, मोची हो, नाही हो, जो भी हो, जिसके पास स्किल है, सबस फोसरी बात, उसकी स्किल को डिस्टॉय करने की गुशशिश करते हैं, और उसको मतलब जो उसकी स्ट्रेंथ है, उसको मार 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 के उसे निकाल देते हैं, और बिना इसकिल की रिस्पेक्ट किये, ये देश कभी अपने युवाँं को रोजगार नहीं दे सकता है, सिंपल बा इसकारे में कहना चाहता हूं, जो देश में हिंसा है, नफरत है, के उस्सा है, इसका असर, इसका एफेक्ट, दूसरे देश देखते हैं, और उसका फाइदा उठाते हैं, हमारी जो confused foreign policy है, जो एक प्रकार से event-based non-strategic foreign policy है, उससे, हिंदुस्तान को जबर्दस्त नुकसान हो रहा है, और बहुत भारी चोट लगेगी, और मैं दोहराता जाता हूं, दोहराता जाता हूं, मगर कोई सुनता नहीं, जैसे मैं कोविट के समय दोहरा रहा था, कि भई, प्रॉब्लम आरी है, कोई सुनता नहीं, तो ये भी बहुत ज़रूरी चीज़ है, बट में ये कुछ नहीं हो सकता, अगर एक हिंदुस्तानी दूसरे हिंदुस्तानी से नफरत करता है, एक आदमी दूसरे को मानने की कोशिश कर रहा है ये कुछ नहीं हो सकता तो foundation, महबबद, एकता, इज़त, रिस्पेक्ट है न्यूज 18 से अरून कुमार सिंग अलाव अलाव जब आप यहां से गैस हैं यह सब्सक्राइब भारत हो वे आतरा आपका सवाल पूछे, उनके सवाल मत पूछे, आपका सवाल ही है संक्ष्ट, संक्ष्ट, सीधा पूछे ना, सीधा तो उसमें क्या है कि अब जब आप यात्रा कर चुके तो कई लोगे कहते हैं कि वो राहू नहीं कि अंतर तो अंतर तो इस प्राइस कांफरेंस के बाद भी आएगा अंतर तो व्यक्ति में कंटिनियोस होता है, नॉन स्टॉप होता है तो वो तो है बट जो जो मेरी फाउंडेशन है, जो नीव है उसमें मुझे कोई चेंज नहीं दिखा, उसमें वो फाउंडेशन मेरी वो ही है, जरूर मैं मतलब बहुत कुछ सीखा हूं और हर रोज सीखता हूं, और सिरफ यात्रा से नहीं, हर इंटरेक्शन से मैं सीखने की कोशिश करता हूं, तो एवलूशन तो होता रहता है, मगर जो जो फाउंडिंग प्रिंसिपल नहीं, कि वो उसमें इतनी चेंज नहीं है, वो मैं यह कह सकता हूं, वो और भी स्ट्रॉंग हो गया है, वो कह सकता हूं, बट उसमें इतनी चेंज नहीं आई है। इस ही चलवाओ, प्लीज, आप स्वेटर लिए, कैसे बैठे हो इस कमरे में? आपकी चबडी बहुत मुटी है। उनकी व्यू अलग है, हमारी व्यू अलग है, तो उनका उपिनियन हमारे से अलग रहता है, हमारा अलग रहता है, तो डाइकॉटोमी तो कुछ है नहीं। अलग उपिनियन हैंग नई, अलग व्यू पैंट उनका व्यू पैंट दूसरा है, विचारई दाहरा दूसरी है, विचार दाहरा की लड़ाई है, उनको अपनी व्यू पैंट रखनी चाहिए। जैसे मैंने कहा, अगर वो अपनी व्यूपॉइंट बदलने, तो हमारे प्रोब्लम हो जाएगी, क्योंकि हम अपनी व्यूपॉइंट को अच्छी तरह नहीं समझ पाएंगे, तो उनको जो लगता है, वो करना चाहिए, वो करना चाहिए, और हमें जो करना है, हम करेंगे, डा बहुत पुरानी लड़ाई है, और ये राजनेतिक लड़ाई नहीं है, ये मुझे समझ आ गया, जैनेंदर एवीपी से, राओ जी, मैं फिर से आपको दोजार्विस के सवाल पर बेगाना चाहता हूँ, आपने कहा कि अच्छी को वायावंती ची को भी महुद्वाबत का हि लेकिन अभी अच्छी ने कहा था कि कॉंग्रेस और बीजेपी देख नैसे है, इस सवाल मैं ये पूरा करना चाहता हूँ कि एक पर आपकी क्यामदा दिखिया आए, और दूसरी बात ये आपने कहा कि पीजेपी एक लाग प्लीज नहीं, एक सवाल प्लीज, आपने पूछ क्योंकि अगर बीजेपी और कॉंग्रेस एक होते तो नरेंद्र मोधी कॉंग्रेस मुक्त भारत की बात कभी नी कर सकते, मतलब होई नहीं सकता, कि अगर बीजेपी की नेता कह रहे हैं, कॉंग्रेस मुक्त करो, इसका मतलब वो कह रहे हैं कि बीजेपी को भी मुक्त करो, ब तो नहीं कह रहे हैं, तो यह तो पूरा देश जानता है, कि कॉंग्रेस और बीजेपी आइडियोलोजिकली बिल्कुल उपोज हैं, और यह पुरानी लडाई है, पुरानी विचारधारा की लडाई है, बट अखिलेश जी की भी जगह है, और उनको यह ऑप्शन, मतलब बोलन का अप्शन मिलना चाहिए, और उनका परस्पेक्टिव है, वो उनके लिए ठीक है, हमारा परस्पेक्टिव है कि हमारी लडाई बीजेपी के साथ है, विचारधारा की लडाई है, पुरानी लडाई है, और इसको जीतेंगे. नहीं, एक बात मैं कहना चाहता हूँ, देखिए, एक बात जरूरी है, कि ये अब ये टैक्टिकल पुलिटिकल फाइट नहीं रही, मतलब कि उसमें एक ग्रूप वहाँ आ जाए, और एक ग्रूप मिलके बीजेपी को हरा दे, अब वो गाड़ी गई, क्यूं? क्यूंकि हिंदुस्तान का जो पूरा इंफ्रस्ट्रक्चर है, इंस्टिटूशनल फ्रिमवर्क जो है, अब वो एक विचारधारा के हाथ में है, ठीक है, और अब वो हिंदुस्तान की पुलिटिकल स्पेस को पूरी तरह से डॉमिनेट कर रहे हैं, अब उनको हराने के लिए, एक विचारधारा की जरूरत होगी, और मैं उपोजिशन की बहुत रिस्पेक करता हूं, और उपोजिशन के लोग मुझे बहुत अच्छे कि अगर आप समाजवादी पार्टी को देखें, तो उनके पास एक नैशनल विचारधारा नहीं है, वो यूपी में जरूर उनकी पुजिशनिंग है, और उसको उने डिफेंड करना है, शायद उसलिए ना आएं, बट नैशनल विचारधारा नहीं है, समाजवादी इडिया केरला में नहीं चलेगा, करनातक में नहीं चलेगा, बिहार में नहीं चलेगा, ठीक है, तो एक सेंट्रल आइडियलोजिकल फ्रेमवर्क स्ट्रक्चर की जरुवत है, वो कॉंग्रेस पार्टी ही दे सकती है, और वो हमारा रोल है, मकर हमारा रोल यह भी है, कि जो के लोग हैं, वो comfortable feel करें और उनकी respect हो, mutual respect, मतलब वो भी हमारी करें, हम भी उनके करें सब्सक्राइब करें ושे विषियरोड़क, नहीं नहीं नों को रौदिए अच्छानेंक टॉचर्स्ट का टैस्टोर्स कि है, विष्टर हैर्ट अजीजिजिए अविर्ट इनुग विष्ट कि इस विष्ट कि आप दॉट कि आप लेगीजिए दी एक एट दी आट ते डिट ता कि आप है So, every single one of them, every conversation, I learn something from, you know. There is a general survey that has written the Congress in Madhya Pradesh. Congress, I will give you one thing. Congress will sweep it to Madhya Pradesh. The BJP will not show there. I guarantee you to write it and tell me about it. I mean, if you don't have any question about that, that the BJP will not show there. Because I thought that in Maharashtra, I mean, I said that in Maharashtra, I got a very good response. In Madhya Pradesh, it was a total undercurrent. There was a storm. In Madhya Pradesh, every person knows that the BJP has stolen the Congress and made money. So, it's in the whole country. You do it like Lakshman Singh Ji, sit with him. Put a big rule. Put a big rule. Put a big rule. You will have a benefit. No, I am not saying that. You are saying that. No, no. I am not saying that at all. What do you want to say? In my mind, as I said earlier, the yatra is a conversation. And I don't think it's fair for me to make any comments before that conversation is over. I can answer such questions the day the flag is hoisted in Srinagar and the conversation, at least this phase of the conversation is over. I can then probably answer your questions. This type of a question. I don't want to take the yatra and demean it by making it about something that it's not. No, I outlined it right now. Number one, making India a production nation. Which means that respecting skills and moving the mindset from one of GDP growth to GDP growth plus employment plus production plus exports, etc, etc, etc. That's the first thing. The second thing is, which is very important for the future and is important if you want to build a production nation, is giving our children an imagination. Telling them that, look, if you want to become, I mean, it's a strange question, but why is it that out of, out of, uh, lakhs and lakhs of people I've met, thousands and thousands of children I've met, that nobody said, I want to be a pilot. Nobody said, I want to be an astronaut. Nobody said, I want to be India's best singer. Why? Because our system is saying to them that these are all dead ends. Right? But if you look, if you look at countries that produce, and I give this example, I give this example to kids. If you look at company like Honda, company like Toyota, the people who founded these companies were mechanics. But no mechanic in India can ever imagine that he could one day be the head of a, you know, thousand, two thousand, ten thousand crore company. Now, if you want to produce, that has to change. So we have to give him the structures that will allow him to do that. That will allow his imagination to, to do that. Right? And then the final thing is, we can see what is going on in the planet. We can see the turmoil that is taking place. And I am absolutely convinced that India has a place, central place in the planet, on the planet. Right? And I don't, I don't view it so much as look how powerful India is. Yes, we are powerful, but we were not that powerful 70 years ago, 80 years ago, 90 years ago. But we had a vision. Right? When Mahatma Gandhi, for example, was speaking about the Indian freedom movement, people in the United States, people in the Soviet Union, everywhere were listening to him. Why? Because there is something very powerful called Indian values, Indian philosophies, Indian thinking. And that's actually our strength. And we are destroying it. So when we make one Indian fight with another, when we are not harmonious, when, when a foreigner comes to India and he feels terrified that something might happen to him, we are attacking our own system. So these are the type of things that would be part of an alternative vision. Also, by the way, I don't see why only two or three or four people should benefit from the wealth of this country. I just don't understand it. Right? So, a sense of equality. There is a place for large business. I absolutely agree. And they have a central role in India in its future. But it cannot be that there are two or three business people who run this country. It can't, we, this, it just cannot be. TV9 from Kumar Vikrant. वो बीजेपी के हैं, तो उनका वहाँ पर प्रॉब्लम तो होगा। अब आप उनसे पूछिए, पहले मुझे थोड़ा, मुझे ही कन्फ्यूशन हो गई है। पता नहीं, पता नहीं, अब क्या बोलू। मुझे कंफ्यूश कर दिया कि मतलब कभी बाहर, कभी अंधर, कभी अंदर, कभी अंदर, वहार, पता नहीं, मुझे. आपने पूछ लिया, अब अभी बोलने वाला था, कि पूछ नहीं कर नहीं, पूछ equally Certimenl Guess or Child or elf. देखिए सबसे पहले मैं एक बात क्लिरली कहना चाहता हूँ मैं शहीद परिवार का हूँ मेरे पिता शहीद हुए और मेरी दादी शहीद हुई यहाँ पर कोई है जिसके फैमिली में कोई शहीद हुआ कोई है यहाँ पर आप है आपके ब्रदर तो आपको मालूम है कि क्या लग कैसी चोट लगती है क्या फीलिंग आती है ठीक है तो मैं समझता हूँ और मैं जानता हूँ जब एक युवा अपनी जान देने के लिए खड़ा होता है और जब वो शहीद होता है तो उसके परिवार को क्या होता है मैं जानता हूँ समझता हूँ और बीजेपी के टॉप लीडर्शिप में कोई नहीं है जो समझता है यह मतलब अच्छी बात खारा बात नहीं है बट रियालिटी है कि उनके परिवार में कोई उनकी उनके पिता या उनकी दादी शहीद नहीं हूँ तो मैं बहुत क्लियर ली समझता हूँ और मैं यह भी चाहता हूँ, मेरी जेनरल अप्रोच यह है, कि मैं चाहता हूँ हमारा एक भी सिपाई, किसी भी फोर्स का, ना शहीद हो, यह मेरी स्टार्टिंग पोजिशन है, कि मतलब मैं यह नहीं चाहता हूँ, कि हम इस चीज को कैशुली लें, कि हम सेना को राजनेतिक फाइदे के लिए यूज करने हैं, और उसका नुकसान, हमारे जवानों को, उनके परिवानों को हो, तो यह मेरे बिल्कुल मतलब, सैक्रोसेंट है, मैं यह नहीं करना चाहता हूँ, मैं समझता हूँ, जो बॉर्डर पे हमारे जवान आज खड़े हैं, आप मेरी टी-शिर्ट की बात कर रहें, मैं आज खड़े हैं, सियाचिन में, उधर हिमाले पे, मैं जानता हूँ कि उनको क्या डिफिकल्टी सामना करनी बढ़ती हैं, और मैं उनसे प्यार करता हूँ, हर सोल्जर से, और मैं चाहता हूँ कि उनको कुछ ना लगे, चोट ना लगे, जब हम, जब नैशनल लवल की लीडर्शिप, स्ट्रटीजिकली काम नहीं करती है, इंटरनेशनल रिलेशन्स में, जियो पॉलिटिक्स में, एक गम रिस्पॉ चैनल कर दिया है, ठीक है, और मैं आपको, मेरी मेरी थिंकिंग है, देखे, हमारी फॉरण पॉलिजी का क्या लग्ष था, और कॉंग्रेस पार्टी ने सक्सेस्फुली क्या किया था, कि चाइना को और पाकिस्तान को एक कभी नहीं होने देना है, यह सेंट्रल हमारा कॉंसे आज पाकिस्तान और चाइना एक हो गए है, और यह कोई मामुली बात नहीं है, यह बहुत गहरी बात है, यह डेंजरिस बात है, ठीक है, और यह क्यों होई है, क्योंकि हमारी सरकार ने मिस हैंडल किया है, हमारी सरकार ने फॉरण पॉलिसी को मिस हैंडल कर दिया है, और जो broad structure is foreign policy का, उसको वो समझे नहीं ठीक है अब मैं कह रहा हूँ कि ये दो एक हो गए हैं अब रिस्क है और कहीं न कहीं ये कुछ न कुछ करेंगे और पहला कदम इनोंने ढोकला में लिया और दूसरा कदम इनोंने लदाक में लिया मेरे लिए, मेरी व्यूपॉइंट से ये प्रेपरेशन है अगर नहीं है तो बहुत अच्छा मगर मुझे लग रहा है कि ये प्रेपरेशन कर रहे है और मैं सरकार को कह रहा हूँ कि इट इस नोट इफ इट इस विन मेनिंग अब आपको पूरी प्रेपरेशन करनी है और उस प्रेपरेशन में दो तीन चीजों की जरुवत है सबसे पहले आपको सेना, वाईू सेना, नेवी जो भी हमारे स्ट्रक्चर्ज हैं उनकी बात सुननी है वो क्या कह रहे हैं उनकी बात सुननी है उसकी रिस्पेक्ट करनी है इसका मतलब जो आप पुलिटिकल यूस कर रहे हो उसको आपको बंद करना पड़ेगा एक दम दूसरी बात जो हमें प्रेकॉशन लेने है और वो मिलिटरी प्रेकॉशन हैं मगर नौन मिलिटरी प्रेकॉशन है वो आप शुरू कर दीजिए तीसरी बात जो बॉर्डर पे हो रहा है उसको आप छुपाईए मत क्योंकि चाइना को मेसिज जा रहा है तेकि चाइना दो हजार स्क्वेर किलोमेटर हमारी जमीन ले गया है चाइना को मेसिज प्रधान मंत्री ने कहा कि कोई अंदर नहीं आया मैं आपके घर के अंदर आगया ठीक है और पिर मैंने आप से आप से आप नहीं आपने मुझ से का कि नहीं तो आप तो आई नहीं तो मैं कॉन सो मैंसे ले जाओंगा तो यह message उनको जा रहा है तो हमें clearly यह कहना है भी आप अंदर आयो publicly कहना है आप अंदर आओ निकलो यहां से तो यह सरकार इस पर confusion में है और मैं चाहता हूँ कि यह confusion हटे अब मेरे बारे में क्या गड़ते हैं जब मैं सरकार की बात करता हूँ एक गम कहते हैं मैं आर्मी के बात करना हूँ नहीं मैं आर्मी की बात नहीं करना हूँ मैं सरकार की बात करना हूँ सरकार में और आर्मी में फरक है सरकार ने गल्ट निर्ने लिये है तो सरकार को आर्मी के पीछे ये नेवी के पिछे, और एएर फोस के पीछे नहीं चुपना चाहिए ये कायरता है और सरकार को ओनाप करना चाहिए कि हम ने ये किया, ये गलती हुई आब इसमों ठीक कर रिए हैं और हम उनको मदद करेंगे पूरा opposition सिर्फ मैं नहीं, पूरा opposition सरकार को मदद करेगा, मगर बताइए तो क्या हुआ? The idea of Bharat Jodo is a framework. It's a way of working. It's a way of thinking. So, of course, I'm not the Congress President. And a lot of that work now, the Congress President will probably do. but it is about bringing people together and making them comfortable you know respect basically I need to ask I need to ask the new year question myself now because because my one question I get so why am I not allowed to use a teleprompter I have the wrong thing I mean you give a teleprompter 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 so why not me? no but you should give a option but one more question is not my second question you have to ask why press conference? my second question is another question this question is a very interesting question you have given that option to Adani ji that you have never given the Prime Minister and he hasn't given the other option to change the currency? so what does this mean? Adani ji is a teleprompter, the option to change the currency, the Prime Minister is a teleprompter and we are not anything? ret £40 is not generating the money so what is this means what does this mean? I have removed from the firm's the first time I have learned and now I have learnedmill the storms